अिन्शुरन्स कम्पन्य सेलेक्तेट 2,000 ड्राइवर्स एट रेंडम दाटिज विदाऊथ अनी प्रेफृरेंस और वन ड्राइवर ओवर द अधर तो रेंडमली एक इंशुरन्स कम्पनी ने 2,000 ड्राइवर्स उनको सेलेक्ट किया तो उन्होंने randomly किसी एक city में से 2000 drivers को select किया यह find out करने के लिए कि उनकी age और उन्होंने कितने कितने accidents किये हैं उसके बीज में क्या relationship है कि किस age वाले बंदे ने ज्यादा accidents किये हैं यह data कठा करने के लिए तो यह उन्होंने बोला कि यह data कठा हुआ कि यह अगर इस age group में अगर हम divide करें कि एक driver जैसे 18 से 19 साल की age का हो तो ऐसे 440 drivers ऐसे हैं जिन्होंने एक भी accident नहीं किया जीरो accidents 160 drivers इस age के इस age में लाई करने वाले 160 drivers ऐसे हैं जिन्होंने एक accidents किया 110 ने 2 accidents किये 61 ने 3 accidents किये और 35 ऐसे हैं जिन्होंने 3 से ज्यादा accidents किये इन 1 year अब 30 से 50 age group में हमारे पास यह data आ गया कि 505 ने कोई accident नहीं किया उसके बाद 125 ने 1 किया and so on similarly अगर age 50 साल से ज्यादा हो तो उसका data भी हमारे पास available है अब इसको मैं यहां रख लेता हूँ find the probabilities of the following events for a driver chosen at random from the city तो वो कह रहा है कि अब हमें कुछ probabilities निकाल नहीं है आप यूं consider करो कि हमने शाहर में से कोई एक driver randomly select किया तो आप यह बता हो कि उसकी probability क्या होगी being 18 to 29 years of age पहली बात कि वो 18 से लेगे 39 साल का हो पहली चीज़ and having exactly 3 accidents in 1 year और उसने एक साल के अंदर exactly 3 accidents किये हो इसकी probability क्या होगी देखो अब हम इसकी probability जो नकालेंगे वो इस data के base पे नकालेंगे कि हमने जो एक data collect किया था उसके base पे हमने ये information gather की कि किस-किस age के लोग कितने-कितने accidents करते हैं तो अब 18 से लेगे 29 साल तो यानि कि सबसे पहले तो 18 से लेगे 29 साल का मतलब यह है कि वो इस row में lie करेगा ठीक है क्योंकि सरफ 18 से लेगे 29 साल के बीच में जो driver है उसी का ही data चाहिए हमें यहाँ पे तो इसका मतलब वो यहाँ पे ही कहीं से हमें मिलेगा दूसरा having exactly 3 accidents तो इस age ग्रूप में exactly 3 accidents करने वाले बंदे कितने हैं 61, 61 persons ऐसे हैं out of 2000 कि अगर मैं 2000 बंदों का sample लेता हूँ 2000 drivers को select करता हूँ randomly उनका एक sample लेता हूँ तो on an average उसके पीछे 61 persons ऐसे हैं जिनकी age 18 से 29 साल के बीच में हैं और वो एक साल के अंदर exactly 3 accidents करते हैं तो अब यह जो मेरा event था इस event को मैं even बोल देता हूँ और यह क्या था कि age जो है age होनी चाहिए मेरी 18 से 29 साल प्लस exactly 3 accidents एक साल के अंदर तो इसकी जब मैं probability निकालूँगा तो simple सा ही है 61 divided by 2,000 तो 2000 drivers के sample data में से on an average 61 drivers ऐसे हैं जिनकी age 18 से 29 साल के बीच में हैं और वो एक साल के अंदर 3 accidents करते हैं next part being 30 to 50 years of age तो पहली बात कि अब जो data है वो इस line में होगा जो कि उसने बोला है कि driver की age 30 से 50 साल के बीच में होनी चाहिए and having one or more accidents in one year one or more one or more का मतलब क्या है कि यहां तो उसने एक accident किया हो यहां दो किया हो यहां तीन किया हो यहां तीन से ज़्यादा किया हो right सिरफ यही वाला case बच जाता है कि zero accidents को हमने नहीं consider करना तो इसका मतलब 125 plus 60 plus 22 plus 18 इतने drivers हैं तीस और पचास साल की age के बीच में जिनने एक यहां एक से ज़्यादा accident किया हो यानि कि यह मेरे बस क्या बनेगा e2 e2 event जो है वो क्या है के age है 32 50 years plus accidents कितने है accidents है greater than और equal to one तो probability of e2 कितना हो जाएगा 125 plus 60 plus 22 plus 18 divided by total number of drivers यानि कि 2000 और वो कितना हो जाएगा हमारे पास 225 divided by 2000 which is equal to 0.1125 that is the answer अब हम third part की दरफ चलते हैं अब third part कहता है having no accidents in one year तो अब आप यह बताओ कि हमने जो driver select किया जो randomly हमने एक driver select किया है अब यह बताओ कि उसकी probability क्या होगी ऐसा driver select करने की probability क्या होगी जिसने एक भी accident ना गिया हो तो पहली चीज इसमें age का कोई लेना देना नी राइट इसमें age का कोई लेना देना नी सिर्फ और सिर्फ हमें इस data को देखना है कि जिन्होंने कोई भी accident ना गिया हो तो वो सिर्फ और सिर्फ इस column में लाई करते हैं इन्होंने एक accident किया है इन्होंने दो तीन तो इन सब को छोड़ दो सिर्फ और सिर्फ ये एक column ऐसा बज़ता है कि किसी भी age group का बंदा हो उसने कोई भी accident नहीं किया तो वो कितने है 440 प्लस 505 प्लस 360 तो मेरा event क्या अधाएगा E3 हो जाएगा No accidents That's it No accidents करने वाले drivers ठीक है इनका मझे count लेना है तो वो कितना हो जाएगा probability of E3 क्या अधाएगी 440 प्लस 505 प्लस 360 डिवाइड बाइ टोटल 2000 डेटा था हमारे पास 2000 ड्रेवर सेलेक्ट किये थे तो 2000 से हमने डिवाइड कर दिया इस frequency को और ये कितना आगा है मेरे पास 1305 डिवाइड बाइ 2000 which is equal to 0.653 is the answer So that's it from this tutorial keep watching Mathemafia झाल